हेलो दोस्तों नमस्कार स्वागत है आपका अमारे यूट्यूब चैनल समराट एजूकेशन में दोस्तों आज की इस वीडियो में आप लोग को ब्रतिक सब्जेट का सौसर करा जाएगा तो यह इस सब्जेट का लाश्ट वीडियो रहेगा इसमें आप लोग को 35 किसन देखन वहां से जाकर कि आप लोग देख सकते हैं और यदि आप लोग को इसका पीडियेप चाहिए तो डिस्क्रिप्शन में यू आट्सफ ग्रूप का लिंक और वाटसफ नमबर दिया गया है मैं इसका पीडिय भी ले सकते हैं चले स्टार्ट करते हैं बीना देरी किवे पहला क सबसे पहले मार्डन ग्रीन हाउस का स्रे किसे दिया आता ठीक है मार्डन ग्रीन हाउस का स्रे किसे दिया आता है ठीक है तो चार्ल्स लूसियन बोनापार्ट को मार्डन ग्रीन हाउस का स्रे दिया ता किसे दिया आता है चार्स लूसियन बोनापार्ट को इन्हों ने मेडि तो ग्रिन लोने मेडिशन ल्डोपिकल प्रेक्ट को ग्रोफ किया था अगला क्यों भारत में सब्सक्राइज करना अगरो किया था धारत में किया जाता ओधारत क्लुछे हाउब भारत के कौन सिराज का ज्यादा तर शेतरपल प्रोटेक्टेट कल्टिवेशन के अंडर में आता है तो महाराष्ट का ठीक है अगला है सिंगल फिम क्लेडिंग ठीक है यू वील डीपी एकी नियुंतम मोटाई होनी चाहिए ठीक है सिंगल फिल्म क्लेडिंग जो है उसकी माइक्रान होनी चाहिए और जो यू वील डीपी है इसका पूरा नाम क्या हता है तो अल्ट्रा वाइलेट लो डेंसिटी पॉलिथिलीन ठीक है अल्ट्रा वाइलेट लो डेंसिटी पॉलिथिलीन इसका पूरा नाम है याद रखेगा पूछ सकता है यू वील डीपी का पू च्छे ट्रफल कितना है ठीक है यदि ये टरफन को दूब में सुखाना है त्रडिशनल में ठसे सुखाना आज को उसके लिए कितने च्छेत्रफल की हो सकता होगी ठीक है याद रिखेगा बहुत ही आम इंपॉर्टन करणक कम होते हैं उसके काड़ कम होजाता है और रूपड और क्रसिंग के कारड़ जो इसलिए छोटा है कि हैемर मेंल की छमका किस पर इन की अकार पर पर अगला कि दान में बूसी depend की बुच लेता है पूछेगा कि धाल में का रतिसी की कितनी होती तो 20-25 धाले कि धाल और उस्पनाईसी होता है ठीक है और आप लोग का कि दे गला किसन को हाँ पर नहीं बनाना चाहिए कौन से अस्थान पर ग्रीनावस को नहीं बनाना चाहिए तो जहां पर water logging area हो और undulating area हो जहां पर उबल खवर भूमी हो और जल भरा वाली भूमी हो जहां पर जो नमी है उसकी मातरा बहुत अधिक हो या जल भर जाता हो water logging condition वाला हो या water logging area हो वहां पर green house को नहीं बनाना चाहिए ठीक है कहां पर undulating land या उबल खवर भूमी पर और जलगर से छेतरों पर green house को नहीं बनाना चाहिए अगला है green house के लिए भूमी कैसा होना चाहिए तो green house के लिए जो भूमी है वह समतल होना चाहिए अगला किस्टन है एक green house का दूसरे green house से दूरी कितनी होनी चाहिए एसाद देखे बहुत important question है एक green house का दूसरे green house से दूरी कम से कम 10 से 15 मीटर होना चाहिए ठीक है 10 से 15 मीटर दूरी होना चाहिए एक green house का दूसरे green house से अगला है ग्रिन हाउस से कितनी दूरी पर विंड ब्रेक लगाना चाहिए तो इससे 20-30 मीटर की दूरी पर आपको विंड ब्रेक लगाना चाहिए वह भी पस्चिम की दिसा में ठीक है पस्चिम की दिसा में आप लोग लगाना चाहिए तो इससे 20-30 मीटर की दूरी पर आप लोग को विंड ब्रेक लगाना चाहिए और विंड ब्रेक के लिए किस पहुझे के यूज़ कियाता है तो विंड ब्रेक के लिए सिल्वर ओक सिल्वर ओक और कैसुर आरीन में काा पौदार लगा जाता है ठीकितनी दुरी होती विंड़र की की मिन रखेखS between回去 में jetzt एकला किशन में गुिस प्रकार की्प टाएप्ड़ होती ठीक है में उसकी कन्डीशण सबसे ख्यादा किस फूल की खेती कियाता है इसमें सबसे जब ही खेती कियाती है और सब्सक्राइब की खेती है और सब्सक्राइब चाहिएती में जभी पदर की खीटिक है तो गुलाँपकी थिर में तो भुलाइप्पर की सब्सक्राइब थिर्त होना चाहिए थिकाओर नहीं के अंदर मेलिक सापक्छी आद partie差та के बीच warmer चाहिए थीक है उम्मिद करते हैं आप लोगों समझ में आ रहा होगा पीठे का में जो भी क्यूशन बताया है मैं अभी दो क्यूशन और बता कि फिर रिपीट कर देता हूं ठीक है अगला क्यूशन है निगी नाउस की बारत में शुरुआत का वही थीक है हमारे भारत देश में गी न Meu managers हमें र Совλά Toronto की है अप्वह सकते हमारे कि यदि खीथ सम्झे घृटजण साटील तक ये girls और अब उसके wil उसकुन स्रक्रेशन चाहियं दाख वारJackas नहीं पर क्लिक करेंगे य।को है पएषर भी बोल जाता ठीक है तो रो है कि देखेंब लोग लग रोखना है ठीक है बोला जाता है है यह होति होती होती है रेंट से 55 वर चाइब का क्या होता है वलन्बाई 30 मिटर नंबाई 20 मीटर होती है और घाइड जो की दो से डाइँ मीटर होती है इसके अंदर रख़त सकते हैं मस्दूर्ण ऑसानि से काम करते हैं तो व्य स्थाइट रखते हैं इसकी लंबाई में 30 मीतर होती है उश्वार 75 में होता है ठीक है आगे देखते हैं इसमें कितने MAY caliber का polyp 안usiol दिश करते हैं तो 200 those ठीक है 200 micron का पालिफल में यूज किया जाता है कहां पर ग्रीन हाउस में अगला क्यूशन है प्रोटेक्टेट इस्ट्रक्चर के समान में समानता अर्ली रूटिंग और कटिंग के लिए यूज किया था ठीक है जो प्रोटेक्टेट कल्टीवेशन सरी प्रोटेक्टेट सा रचना होती है उसमें समान रूप से जल्दी से रूटिंग के लिए और कटिंग के लिए क्या याद रखेगा अगला किश्चन ओपें रूफ ग्रिन हाउस किसके दरा डेवलेप किया गया था ठीक है जो ओप रूफ पर छट नहीं होती ओपें रूफ होता है वह गिर्न हाउस जो उसको किसने डेवलप किया था तो 8 1 विंगे डन ने उनली सनभी में ओपन रूफ ग्रीन हाउस को विख्षित किया था किसने अगरा क्यूस्टेन है तापमान कम करने के लिए वह कहन्व सा मेथड यूच किया था है ठीक है बहुत इंपर्टन क्यूस्टन है गिन हाउस जो है उसका तापमान का भी क्या होता बढ़ जाता है तो उसमें तापमान को कम करने के लिए अगला क्यूस्टन क्या बढ़ा होता है तो कम से कम 6 लीटर प्रती मिनट पानी जो होगा घुजरना चाहिए ठीक है अगला होज किसे कहते हैं होज किसे कहते हैं तो होज यह था 205.5 polyethylene के निले pipe ठीक है 200 micron के polyethylene के पाइप उते हैं जिसको होज बुलाता है इसीishing pipe किःगता है drip irrigation के लिए किया जाता है जो कि अमारें उस्षाया apo प्रेयो क आता है शिचाइव इडी में drip irrigation उसमें 200 micron के polyethylene स्टीन के मिले का यूज किया थैंट है इसी को किसे बुलते हैं तो 200 एपाली एथिल्इन के इस कांब को होग घंडा साधा वहाय त्या यहां पर मैंने आ इसनग धीक्षान दो सो मईडर पॉलता में किस ब्रिषी युज नहीं कि घुटक है ठीक है यह जो पाइब होता है इस पाइब में जो पानी होता हुआ 0.3-0.6 kg प्रतिवर्ग सेंटी मीटर के दबाव से बहता है ठीक है आगे देखते हैं पचीसमा की सन आवस्यक तत्यों की उपलबदता पर प्याचमान के परवाव की व्याक्षा किस ने किया है तो कार्नज अगे देखते हैं जो प्लग ट्रे होता है उसकी चड़ाई और लंबाई कितनी होती है प्लग ट्रे की चड़ाई और लंबाई कितनी होती है कितनी होती है आथ तो कट्रे यो ता हुसकी लंबाई लंबाई ने जो होती है उसकी लगवख 20 paste ॉर लंबाई 61 सेंटीमीटर ठीक है जो लंबाई ? यह कितना हो गया 30 2 16 मतलब इसकी चड़ाई जो है वह कितनी हो गई तो 30 हो गई और लंबाई 61 हो गया ahead यह 13 cm स्फिंट मीट की लंबाई कितनी होती है तो प्राइद तीस लंबाई 61 संट मीटर गह रांगा事情 है ग्रिन हाउस प्रवाव को रोखने के लिए सबसे पहले कब विचार किया गया था ठीक है तो ग्रिन हाउस प्रवाव को रोखने के लिए सबसे पहले रियो सम्मेलन में हुआ था जिसमें 1922 में सबसे पहले ग्रिन हाउस प्रवाव को रोखने पर विचार किया गया था ठीक है इसका पीडिया पाप आप लोग लिए अगयाँ तो यदि आप लोग को यह वीडियो अच्छा लगा पाउगा तो अगले सब्सक्राइब नइकरते और हम इतने मेंफा लोग के लिए विडियो बनाते हैं और कुछ तो समझा करी भीया चलिए अगला किसन देख लेते हैं अठाइसमा Qaysion है, गृन हाउस की उसमी वातावड़की अस्थाई दसा का विक्याई सड़ की है, ठीक है अगला ग्योह के भूसा में कितने दाग उर्जा होती है, जो ग्योह का भूसा होता है, उसमें कितनी दाग उर्जा होती है, तो 19.8 मेगाजूल प्रती किलोग्राम ठीक है मतलब एक किलोग्राम में 19.8 मेगाजूल की दाग उर्या मिलती है यहों के बूसे में ठीक है 19.8 मेगाजूल प्रती किलोग्राम अगला क्यूस्टन है PVF पॉलीविनेल फ्लोराइड फ्लोराइड नहीं याद अखिए का फ्लोराइड पीवीफ है तो पीवीफ जो हता है पालीविनेल फ्लोराइड को और किसे नम चाहिए तो टेंडलर के नम से नम से जाता है ठीक है अगला किस्षान है मिट्टी में कार्वनिक पदार्थ के विगटन के लिए कार्वन नाइट्रोजन का अनुपात होना चाहिए ठीक है मिट्टी में जो कार्वनिक पदार्थ है उसके विगटन के लिए कार्वन और नाइट्रोजन का अनुपात कितना होना चाहिए तो 30 संबंदे एक होना पॉस्टर की घराई होती है एंगा क्यूस्क्षण है इवन इस्पेंड टाइफ की इन ऊस्की न्वाई के इतनी होते हैं तो चौह भीस मीटर की आसपास औनी चाहिए इसकी लंबाई ठीक है और इसकी उच्छाय जो डाइन से पाड़े 4 मीटरो के बीच होते है इसकी जोभाई होती है थाइऑ मीटर से लेकर 4-30-3 मीटरो तक होथी है अगरा के इससे कीसे कातें देखे आप समय दे दिगा की जहां छत और लिवार मेलते हैं तो जहां छत और दिवार मलते हैं आप समय के काई दीओ देister का वहलती बताई जो सूखी लखड़ी है उसका उसमी अमान कितना है तो 167 मेगा जूल प्रती किलो ग्राम जो इस सूखी लखड़ी का उसमी अमान है तो यह 25 इंपॉर्टन के संते जो कि मैंने आप लोग को बताए उम्मिद करते हैं 3500 किसन आपको अच्छे लगए होंगा और समझ में अब आया होगा तो आप लोग को वीडियो अच्छा लागा तो लाइक की जाए चलते हैं अब मिलेंगे नेक्स वीडियों धन्यवाद जाहिंद